उत्तर प्रदेश के उपचुनाव से पहले समाजवादी पार्टी के प्रमुख Akhilesh Yadav एक बड़ी मुश्किल में फंस रहे हैं और ऐसे में खबर सामने आई है कि Akhilesh Yadav की मुश्किलें अब बड़े स्तर पर बढ़ सकती हैं। समाजवादी पार्टी प्रमुख Akhilesh Yadav की संपत्ति को लेकर बीते कुछ दिनों पहले सियासत तेज हो गई। दिल्ली के एक कार्यक्रम के दौरान Akhilesh Yadav से उनकी संपत्ति को लेकर सवाल पूछा गया। सवाल का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल भी हुआ। अब बीजेपी ने सोशल मीडिया के जरिए उनके बैंक बैलेंस में 1500 फीसदी बढ़ने का दावा किया है, जिस पर सपा प्रमुख ने पलटवार किया। बीजेपी द्वारा किए गए दावे पर पलटवार करते हुए Akhilesh Yadav ने पीएम केयर फंड पर सवाल भी खड़े कर दिए। उन्होंने सवाल मीडिया के जरिए पोस्ट कर लिखा, एक दिन था बिना हिसाब किताब का केयर फंड, जनता ने जिसका नाम रखा अनफेयर फंड, भाजपा का भ्रष्टाचार, सबका पैसा गए डकार। दरअसल बीजेपी ने अपने सोशल मीडिया के जरिए दावा किया जिसमें लिखा तो ऐसे लोग होगा समाज का कल्याण। बीजेपी ने एक ग्राफिक शेयर करते हुए लिखा था समाजवादी बैंक बैलेंस, जिस पर अब लगातार चर्चाएं हो रही हैं। माना यह जा रहा है कि Akhilesh Yadav के बैंक बैलेंस की अब जांच हो सकती है कि Akhilesh Yadav का बैंक बैलेंस अचानक से कैसे बढ़ा है और Akhilesh Yadav के बैंक बैलेंस बढ़ने की असली वजह क्या है और जो पैसा उनके पास है उसका ब्यौरा उनके पास है या नहीं। अपने दर्शकों को बता दें कि जिस तरीके से देखा जा रहा है कि हाल ही में Akhilesh Yadav ने लगातार बीजेपी पर जमकर निशाना साधा था। उसके बाद सीधे सीधे तौर पर उन्होंने कहा था कि भारतीय जनता पार्टी आज बौखला रही है। भारतीय जनता पार्टी के नेता आज पूरे तरीके से जमीनी स्तर पर लबलेट हो चुके हैं, इन्हें समझ नहीं आ रहा क्या करना है क्या नहीं। ये गलत तरीके की बयानबाजी कभी mayawati को लेकर देते हैं, कभी किसी को लेकर, और ऐसे में माना जा रहा है कि उपचुनाव में भी बीजेपी बहुत बुरी तरीके से हारेगी। सपाइयों ने सीधे तौर पर बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। अपने दर्शकों को बता दें कि Akhilesh Yadav ने कहा, भारतीय जनता पार्टी हिंदू मुसलमान जाति भेदभाव करने वाली पार्टी है और जिस तरीके के हालात देखे जा रहे हैं वो जाहिर तौर पर ये बता रहे हैं, वो ये साफ तौर पर बता रहे हैं कि आने वाले समय के अंदर एक बड़ी मुश्किल में क्या वाकई फंसती नजर आएगी समाजवादी पार्टी।